मुवी का स्टार्ट जैक को दिखाते हुए होता है जो कि अपने घर जा रहा होता है तो रास्ते में उसे उसका नेबर माइकल सेंटररेस में मिलता है माइकल जैक को देखती है उसे अपने घर पर क्रिस्मस टीनर के लिए इनवाइट करता है और अब हम देखते हैं कि जैक अपने घर पर अपनी वाइप लूसी के साथ है उसका इस दुनिया में लूसी के इलावा कोई भी नहीं लूसी और जैक ही एक दूसरे के लिए सब कुछ है वो लो क्रिस्मिस गिफ्ट एक्षेंज कर रहे होते हैं कि अच्छानक लूसी को विंडो के बाहर बहुत ही हॉरिबल लाइट दिखाए देती है लूसी उस लाइट को देखकर बहुत जादा डर जाती है जैक को उस लाइट के बाहरे में बताती है तो जैक उसकी बात पर यकीन नहीं करता लेकिन जब जैक ये अपसर्फ करता है कि लूसी बहुत ज़दा डरी हुई है वो उन लाइट को देखने के लिए अपने घर से बाहर जाता है और अपने साथ एक नाइफ भी ले लेता है घर के बाहर उन लाइट को ढून रहा होता है जिसके बाहर में लूसी उसे बताती है लेकिन उसे कुछ भी नहीं मिलता लेकिन घर आने पर लूसी गाइब होती है लूसी को ढून रहा होता है तो उसे अच्छानक अपने रूम से बहुत ज़दा खोफनाक आवासे आने लग जाती है जैक परिशानी के साथ वोरन से अपने रूम में उपर की तरफ जाता है रूम के बाहर से ही जैक को रूम के अंदर से लाइट साथी महसूस होती है वो फोरन डूर ओपन करके जब अंदर जाता है तो बहुत ज़दा खब रहा जाता है क्योंकि लूसी बैट पर तडब रही होती है और उसके मूँ से कुछ लाइट भी निकल रही होती है इसी के साथ मूवी में हमें जैक की नेबर माइकल के घर के सीम देखने को मिलते हैं जहां पर क्रिस्मस टीनर की त्यारियां चाहरी होती है माइकल की फैमली भी माइकल के साथ किचन में होती है और माइकल की फैमली में उसकी वाइफ, एक बेटी और दोग बेटे होते हैं उसी दुरान माइकल डोर पर तुनकर डोल की तरफ जाता है हम माइकल के गार डोर पर जैक और लूसी होते हैं लेकिन वो बिलकुल भी खुश नहीं होते और ऐसा बिल्कुल भी नहीं लग रहा होता कि वो यहाँ गेस्ट आए हैं उन दोनों के ही फेस पे बहुत हॉरिबल एक्सपेशन्स होते हैं लूसी अंदर आकर जीसिस की फोटो गिरा देती है और जिससे अपे हमें स्टोरी थोड़ी सस्पेशियस लगना शुरू हो गई है जहां पर हम लूसी की आइस में कुछ लाइट भी देखते हैं जिससे हमें ये अंदाजा होता है कि शायद लूसी और जैसी इवल स्पिरिट के कबजे में आ गए है अभी कचन में जाती है जहां पर माइकल कि वाइफ उसे एक नाइफ लेती है अनियन कट करने के लिए यहां पर लूसी बहुत weird behave करती है और अनियन ऐसे काट रही होती है जैसे पहली मिर्तबा काट रही हो देखकर माइकल की वाइफ थोड़ा हिरान सिरूर होती है लेकिन में लूसी को कुछ भी नहीं कहती और दूसरी तरफ हम देखते हैं कि माइकल चैग को अपने घर की बेस्पिट की दरफ लेकर जाता है माइकल चैक को उस टीवी के बारे में बताता है कि वो उसको इसके डैड ने दिया था और अब वो टीवी पॉप ने बेटी को देखा यानि वो एक इनहेरिटिट टीवी है किसी के साथ-साथ यहां पर लूसी भी आ जाती है लेकिन लूसी बहुत अच्छी बेहेव करती है और किसी को भी पता चलाए बगए वहां से एक एमर उठा लेती है अब क्रिस्मस डिनर शुरू होता है और माइकल की फैमली बहुत ही जादा खुश होती है लेकिन यहीपर लूसी और जैक इस तरह बैटे होते हैं जिस तरह किसी ने उन्हें सबर्धस्ति बिठाया हो ना तो वो सिनर इंचोर कर रहे होते हैं और ना ही वो किसी के साथ बात कर रहे होते हैं यहीपर माईकल की वाइफ जो करे कैंसर परकторов से दिए ह Boss उसकी रिपोर्ट्स अच्छी आई हैं और वह अच्छी होती जा रही है उसी तुरान जैक महां से जा चुका होता है और लूसी अचानक उठती है और अपने हाथ में पकड़े हैमर से माइकल की वाइफ पर हामला कर देती है और उसका हैट क्रैश कर देती है ये सीन सच में बहुत शोकिंग है वहाँ पे मुझूद सब लोग शोक रह जाते हैं यहाँ पर पहली मर्तबा लूसी के फेस का एक्सपरेशन चेंज होता है और वो बहुत जादा मुस्कुरानी लगती है इसी के साथ जैक वहाँ पर स्पाटकन लिए आता है जैक भी लूसी की तरह बहुत ही अचीब पेफ कर रहा होता है वहाँ मुझूद बलड को अपनी फिंगर से टेस्ट करता है और अब वो लॉरेंस के पास आता है चूंकि माइकल की बेटी होती है बहुत ही जादा खपरा जाती है और जैक लॉरेंस को कहता है यह सब हमारे ब्रो के खुलतियां है जिने हमें भूगतना पढ़ रहा है वहाँ पर चैक लॉरेंस के फेस्ट पे लगे हुए भी लाट को भी टेस्ट करता है और माइकल के वाइफ की टेट बॉड़ी को भी पाउंसे पकर के वहाँ से ले जाता है इसके पाद लूसी वहाँ से गन उठाती है और सब्वो गन पॉइंट पर खड़ा करती है उसी माइकल और उसके चोटे बेटे को उनके रूम्स की तरफ ले कर जाती है और उन्हें उनके रूम्स में लॉक करती है ये देखकर एरिट चो के माइकल का बड़ा बेटा होता है इचे से बहुत जोच से शाउट करता है जिस पर लूसी उसके हेड़ पर गन से हिट करती है बहुत हैजीब तरीके से उसका माउथ एक्जैमिन करती है और फो उसको पर रूम्स में लॉक करती है लूंसी मार्गल के चोटे बिटे के कमरे में होती है जहांपर वो बच्रा लूसी से पूँचता है कि उसने उसकी मा को क्यों मारा तो लूसी कहती है कि वो तो पहले ही ड़ती अब इस बात करने का कोई भी फाइदा नहीं है उसी उस बचे को जो स्टोरी सुनाती है वो बहुत ज्यादा आजीब होती है वो कहती है कि बहुत साथ पेले एक फादर था और एक दिल उसने अपने घर पर गेस्ट को इन्वाइट किया वो फादर बहुत सेलफिश था प्लास टूल लेती है और अपने दो दान निकालकर उस बचे के हाथ पर रख देती है अगर हम उस स्टोरी की बात करें जो लूसी ने उस बचे को सुनाई तो मुवी में ऐसा कुछ भी बताया नहीं है कि वो स्टोरी माइकल के बारे में है या उसके एलडर्स के बारे में यहां से सीनब लॉरन के रूम में शिफ्ट होते है जहां पर लॉरन बेट पे लेटी हुई बहुत जादा डर रही होती है लॉरन को अचानक अपने बॉइफरेंट के ख्याल आता है और वो अपना फोन उठाती है और उसे कॉल करती है और सारी सिच्विशन बताती है पहले तो उसका बॉइफरेंट यकीन नहीं करता और उसे कहता है कि तुम फोरन माँसे भाग जाओ यहीं पर हम देखते हैं कि जैक उसके बेट के नीचे चुपा हुआ और अउसकी सारी बाते सुन रहा हुता है जैक को यह सबसुनकर बहुत सङुआ होसा चाता है और वो बहुत जोर से साउंद करता है सांद को सुनते हुए लॉरें बेहोश हो जाती है और अब जिस लॉरन teraz होश में आती है तो उसे Eric की यानि अपने बड़े भाई की आवासे आती है वो Eric की आवास का पीचा करते हुए उसके पास जाती है Lauren अब अपने भाई को टूरने के लिए अपने घर के उपर वाले हैसे बेचाती है लेकिन वहाँ जाकर वो देखती है कि टीवी वहाँ पर मुझूद है इसमें से बिल्कुल वैसी ही लाइट ही मिट हो रही है जैसी लूसी और जैकी आईस में से हो रही होती है अभी Lauren बीचा रही है सब कुछ समझ नहीं पाती है कि लूसी पीचे से अटेक कर देती है और Lauren एक पर फिर बेहोश हो जाती है और अब जब Lauren को होश आया है तो वो देखती है कि वो एक चेयर पर है उसके सामने उसका भाई Eric भी बेहोश पड़ा है और अच्छानक उसकी नगज़ जब Jack पर पढ़ती है तो वो बहुत साथा डर जाती है Jack के हाथ में एक गन होता है जिसे वो Lauren को देता है और कहता है कि तुम इस गन से अपने भाई को मार दो अगर तुमने नहीं मारा तो इसे हम मारेंगे और जब इसे हम मारेंगे तो हम इसे बहुत बुरी मौत देंगे इसी के साथ साथ सबसे डिसकस्टिंग यह होता है कि Lucy Lauren पर अपना सलाइवा गिरा रही होती है और बहुत weird एक पिकर रही होती है यहीं पर Lauren कुछ सोचते हुए अपने भाई के उपर गंतान लेती है लेकिन यहीं पर Eric को होश आजाता है और Eric उसे मना करता है कि तुम मुझे ना मारो मुझे तुम्हारे हाथ से मरना कबूल नहीं इनके हाथ से मरना कबूल है लेकिन Lauren फिर भी शूट कर देती है और यहीं पर Eric का इतबार अपनी बहें से उठ जाता है और वो उससे न Shelby करने लगता है से एरह अपने हापको अजाद करवाता है और नीचे चला जाता है नीचे चायकर जब फादर की रूम में जाता है तो वहां बहुत कुछ अजीब सुनने को मिलता है मायिकल एरिक को बताता है के जैक उसी का बेटा है जिसको उसने अपना नाम नहीं दिया था पर शायद जैक इसी चीज़ का उन से बतला ले रहा है इसके माद हम देखते हैं कि जैक और लुसी बुरी तरह गसीटते हुए बेस्मेंट मेरे जाते हैं जहां पर वही टीवी होता है जिसके अंदर से लाइटी मिठ हो रही होती है जैक और लुसी एरक को पुसेस करने यनि अपने कबसे में करने की कोशिश कर रहे होते हैं और जब वो पुसेस हो जाता है तो लुसी उसके मूँ पर अपना ब्लड फैंकती है और बहुत ही अजीव तरीके से उसे साफ करने लगती है इसी तुरहां जैक को महसूस होता है कि लौरन वहां से भाग गई है और ऐसा ही हुआ होता है लौरन वहां से भाग कर गई पर छुप जाती है जाते मूँ इसके शीन दुबारा माइकल की जरफ जाते है माइकल को कोई डूर के नीचे से उसकी रूम की चाबी देता है अपने रूम को ओपन करता है और लौरन को डूरने के लिए निकलता है लेकिन उसे बहुत ही अजीव गरीब आवाजे आती है वो तुबारा अपने रूम में जाता है और जैसी ही घर्टन अठाता है उन से बहुत जादा भरी हो यह थी देखना माइकल के लिए बहुत जादा स्केरी होता है यहां से अब दुबारा हमें लौरन देखने को मिलती है जिसको बहुत जैसलों पकड़ने की कोशिश कर रहे होते हैं जिनको माइकल ने अपनी विंडो के बाहर से देखा था जहां पर अब दुबारा हम माइकल और एरिक को देखते हैं जोके बेस्मेंट में आ चुके होते हैं माइकल जब एरिक की पट्टी उतारता है तो उसकी आंखे तो बिल्कुल ठीक होती है लेकिन उनकी आंखों में से वही लाइट से मेंट हो रही होती है जो के लूसी ही आइस में से मेंट हो रही थी इससे माइकल को अंदाजा हो जाता है कि उसका बेटा भी पोसेस्ट है लेकिन इससे पहले कि वो कुछ करता एरिक अपने डैट को भी पुसेस करने के लिए उस टीवी के आगे कर देता है माइकल चलाने लगता है लोरन अपने डैट की आवाज सुनती है और हिम्मत करती है और वहां से भाग कर अपने घर का मेंसुच तोर देती है जिससे लाइट ओफ हो जाती है और माइकल पुसेस होने से बच जाता है तो वो अपने बेटे का गला दुबाने लगता है जिसे दुबाते हुए उसके मुँ में से स्पिरिट निकल जाती है जिसका मतलब होता है कि डेवल स्पिरिट उसके अंदर से निकल गई है लेकिन माइकल एरिक को नहीं छोड़ता और वो उसे जान से मार डालता है और इसके बाद हम लॉरन को दुबारा से देखते हैं इसको वो पुजेस्ट आदमी और लुसी दुबारा से पकर लेते हैं लुसी को देखकर वो बहुत ज़दा ढर जाती है और हम देखते हैं कि लॉरन के हाथ में एक रसी आ जाती है उसे लॉरन लुसी के कले में बांद कर उसे ट्री से लटका देती है और जब लुसी के सांसे रुखने लगती है तो वो उसे कहती है कि उसे छोड़ दे और लॉरन उसे जान से मार देती है हम तुबारा माइकल को देखते हैं जो लाइफ ली अपने छोटे बेटे के रूम में जाता है जहां पर उसे जैक नलता है जैक उसे कंट से शूट कर देता है और सिर्फ यही नहीं वो माइकल के हाथ से नाइफ लेकर उसे बहुत जादा मारता है जिससे माईकल की डेथ हो जाती है इतने में वहाँ लारन आती है और लारन अपने हाथ में गmot लेकर जैक को शूट कर देती है जिससे जैक मर जाता है और वो अपने भाई को लेकर बाहर निकलादी है इस उमीद के साथ कि शायद वो दोनों बज़ गए हैं लेकिन बाहिर आने पर हर जगह उसे वो इवल स्पिरिट और लाइट्स नजर आने लगती हैं, जिसका मतलब होता है कि वो भी नहीं बचेंगे, और इसी के साथ चाथ उसके भाई की आँखों में भी लाइट होती है, और मुवी का एंड इसी क्रियोसिटी के साथ हो जाता है, क्योंकि स्टोरी सस्पेंस पर खतम हो गई है, तो शायद हम इस थियोरी पर बिलीव कर सकते हैं, कि किसी इवल स्पिरिट ने आर्थ पर हमदा किया हो, और वो अपनी आर्मे बनाना चाहते हैं, और इसकाम का आगाज उन्होंने जैक और लूसी से किया, क्योंकि उन लोगों सिर्फ हल्दी लोग चाहिए होंगे, इसलिए उन्होंने माइकल की वाइफ को भी मार दिया, ये भी हो सकता है, कि शायद माइकल और उसके एल्डर्स ने कुछ इवल किया हो, जिसके नतीचे में इन लोगों को ऐसा कुछ सहना पर रहा हो, यूकि जैसा हमने देखा कि मुव जो के एंटो तहे